हाय एवरीवन, हम सबको चाहिए कि जब प्रेग्नेंट होते हैं तो हमारा बच्चा बिल्कुल स्वस्थ पैदा हो, हमारे बच्चे का वज़न अच्छा हो, हमारे बच्चे में अच्छे संस्कार हो, हमारे बच्चे का दिमाग सही हो, बहुत ही इंटेलिजेंट और बबली बबली बच्चा पैदा हो, यानी कि बहुत चुलबुला बच्चा पैदा हो। अब किसी को ये नहीं चाहिए होता कि बच्चा जब पैदा हो तो रोए ना, या फिर उसको तरह तरह की ट्यूब्स लगे, उसको ऑक्सीजन पे रखना पड़े, उसको नर्सरी में डालना पड़े, या फिर थ्रू आउट नाइन मंथ्स आपके डॉक्टर आपको बोले कि बच्चे की ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, आगे जाके इसके दिमाग में प्रॉब्लम ना हो जाए, या कहीं जल्दी ना निकालना पड़ जाए, या फिर पेट में पानी की कमी ना हो जाए। ये सारी प्रॉब्लम्स हम सबको डिस्टर्ब करती हैं और ज़्यादातर जो लेडीज़ इस चीज़ से सफ़र करती हैं वो वो होती हैं जिनके पेट में पानी कम हो जाता है। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे कि पेट में बच्चा कमज़ोर क्यों होता है और ये इसके क्या-क्या कारण होते हैं, मदर के कॉजेज़ क्या होते हैं, यानी कि माँ की वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आंवल की वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर बच्चे में खुद में क्या प्रॉब्लम हो सकती है जिस वजह से ग्रोथ की problems होती है। तो मोटी-मोटी तौर पे अगर हम देखें कि पेट में पानी क्यों कम हो रहा है, आपको पता है कि यूट्रस के अंदर यानी बच्चेदानी के अंदर चारों तरफ बच्चे के पानी होता है, वो पानी होता है एमनियोटिक फ्लूइड। अब ये एमनियोटिक फ्लूइड कहाँ से बनता है? ये बनता है आंवल से।
आंवल कुछ नहीं है, जब बच्चा जाइगोट बनता है, यानी कि माँ और पिता का जब अंडा और स्पर्म मिलता है तो ये बेसिकली एक जाइगोट मिलता है और ये जाइगोट जो है यूट्रस के अंदर जाता है और ये अपने चारों तरफ एक पानी की लेयर इकट्ठा करता है, आंवल बनाता है। कुछ जो अंश हैं वो बच्चा बन जाते हैं, बाकी आंवल बन जाते हैं। धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये पूरी बच्चेदानी को कवर कर लेते हैं। तो बेसिकली अंदर जो पानी का कुशन है, जो स्विमिंग पूल है, वो होता है एमनियोटिक फ्लूइड, जो कि आंवल बनाती है। और साथ ही में बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है, बच्चे के स्किन के थ्रू बीस हफ्ते से पहले, यानी कि पाँच महीने से पहले, जब तक बच्चे की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है, वहाँ से भी कुछ पानी बॉडी के अंदर से पेट में आता है, यानी कि यूट्रस में आता है। बच्चे के अंदर जो पानी, जो ब्लड बह रहा है, उसका प्लाज्मा छलनी होके स्किन के थ्रू बाहर आता है। इसीलिए एमनियोटिक फ्लूइड की कई बार हम एमनियोसेंटिसिस करते हैं, कई बार नीडल डाल के हम थोड़ा पानी निकालते हैं, क्योंकि उसमें बच्चे के सेल्स होते हैं, बच्चे के स्किन के सेल्स। बच्चा जो यूरिन करता है, जब उसकी किडनी फंक्शनिंग शुरू होती है बारह से तेरह चौदह हफ्ते पे, जब उसकी किडनी यूरिन बनाना शुरू करती है, तो वो यूरिन भी एमनियोटिक फ्लूइड में जाती है। तो बेसिकली एमनियोटिक फ्लूइड प्लासेंटा से बनता है, बच्चे की यूरिन से बनता है, बच्चे के स्किन से कुछ निकलता है, ट्रांसुडेशन होता है जो कि बीस हफ्ते से पहले होता है। बीस हफ्ते के बाद बच्चे की स्किन पे केराटिनाइजेशन हो जाता है, यानी कि बच्चे की स्किन जो है इम्परमिएबल हो जाती है, उसके थ्रू कुछ भी बाहर नहीं आता। ठीक है, तो एमनियोटिक फ्लूइड की अगर आप साइकिल देखें तो ये बनता है ऐसे और अंदर जाता भी है, यानी कि कम भी होता है। बच्चा इसको पीता है, बच्चा इसको यूरिन के थ्रू बनाता भी है और बाद में बच्चा इसको पीता भी रहता है, क्योंकि बच्चे को सारा न्यूट्रिशन या तो आवल से मिल रहा है, यानी कि ब्लड से मिल रहा है, ऑक्सीजन हो गए, न्यूट्रिएंट्स हो गए, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, ये सब प्लासेंटा के थ्रू आ रहा है। साथ ही जो फ्लूइड बच्चा पी रहा है उसके अंदर भी कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कुछ वो यूरिन के थ्रू निकाल देता है। बच्चा पेट में पॉटी नहीं करता क्योंकि उसके पेट में ऐसा कुछ होता नहीं कि वो पॉटी करे। पॉटी करना यानी कि मिकोनियम पास करना। मिकोनियम पे मेरा एक वीडियो पहले भी आ चुका है। मिकोनियम जो कि हरे रंग का बच्चे का पॉटी होता है, वो तब निकलता है जब बच्चे को कोई स्ट्रेस होता है, जब बच्चे के अंदर ऑक्सीजन की कमी होती है तो बच्चा सडनली मिकोनियम पास कर देता है। या फिर जो बच्चे उल्टे होते हैं, जो ब्रीच बेबीज होते हैं, उनका क्योंकि जो बटक्स वाला एरिया है, जो पॉटी वाला एरिया है, वो नीचे वजाइना में टच होता है, तो उनको कहीं ना कहीं रिफ्लेक्स बन जाता है, तो ऐसे बच्चे पॉटी जल्दी कर देते हैं। बट नॉर्मल बच्चा जो कि सीधा आ रहा है, जिसका सिर नीचे है, वो पेट में पॉटी नहीं करता। ठीक है, तो ये तो हो गया कि फ्लूइड कैसे बनता है। अब फ्लूइड ना बनने के या कम बनने के तीन मोटे मोटे कारण हैं। या तो बच्चे में कोई दिक्कत है, या तो माँ में कोई दिक्कत है, या फिर आवल में कोई दिक्कत है। और चौथा कारण जो कि बड़ा ही कॉमन है, सबसे ज़्यादा कॉमन है, वो है ईडियोपैथिक। ईडियोपैथिक यानी कि कोई भी कारण नहीं है, हमको पता ही नहीं पानी क्यों नहीं बन रहा है। ठीक है, आंवल भी सही बन रही है, माँ को भी कोई बीमारी नहीं है, बच्चे को भी कोई दिक्कत नहीं है, बट बिना किसी कारण के पानी कम बन रहा है। तो इसको तो हम टच करेंगे ही नहीं, क्योंकि हमको इसमें पता ही नहीं करना क्या है। हम सिर्फ आपको दवाइयाँ देते हैं, कोशिश करते हैं कि पानी बढ़ जाए और बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो जाए। तो अब हम आते हैं सबसे पहला कारण, यानी कि माँ में क्या दिक्कत हो सकती है। पहली बात, अगर माँ पानी कम पी रही है, अब बहुत सी पेशेंट्स मुझसे पूछती है, मैडम मेरा पेट में पानी कम है तो मैं क्या पानी ज़्यादा पीऊँ?
पहली बात तो ज़्यादा पानी पीने से डायरेक्टली यूट्रस में तो जाएगा नहीं। आप जो पानी पी रही हैं वो आप अपने आप को हाइड्रेट कर रही हैं। आपके इंटेस्टाइन्स में, आंतों में पानी ज़्यादा जाएगा, वहाँ से निकल के वो ब्लड वेसल्स में जाएगा, आपकी स्किन पे ग्लो आएगा। तो बेसिकली जब आप अपने आप को हाइड्रेट रखती हैं तो पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, क्योंकि उसको पानी मिल रहा है। वही पानी ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू कहीं ना कहीं प्लासेंटा के थ्रू बच्चे में जाता है और एमनियोटिक फ्लूइड में हेल्प करता है। तो डिहाइड्रेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है, भले ही डायरेक्ट ना हो बट इनडायरेक्टली यूट्रस में पानी की कमी डिहाइड्रेशन की वजह से हो सकती है। दूसरा कारण होता है पीआईएच, यानी कि प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन, यानी कि आपका ब्लड प्रेशर हाई हो गया। अब ब्लड प्रेशर क्यों हाई हो गया इसका वीडियो हम अलग बनाएंगे कि किन लेडीज़ में ब्लड प्रेशर हाई होता है। तो जिन लेडीज़ में ब्लड प्रेशर हाई होता है उनके जो ब्लड वेसल्स हैं, जो अंदर आंवल में नल, नलियाँ जा रही हैं ब्लड की, जो बच्चे को ब्लड दे रही हैं, वो सिकुड़ जाती हैं। जब ये सिकुड़ जाती हैं उसमें ब्लड कम होता है, उसमें पानी कम होता है, तो बच्चे को फ्लूइड कम मिलता है और फ्लूइड बनता भी कम है। तो पीआईएच यानी कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ना, या फिर माँ का पानी कम पीना, डिहाइड्रेशन, या तो वो बहुत गर्मी में रहती है, या फिर वो बहुत ज़्यादा खाती पीती नहीं है, उसको वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। जो नॉर्मली चौथे महीने तक वॉमिटिंग कम हो जाती है, बट किसी किसी को ये आगे कंटिन्यू हो जाती है। और तीसरा कारण होता है पोस्ट डेट्स, यानी कि आपका टाइम निकल गया, डिलीवरी नहीं हुई। हम क्यों 40 हफ्ते की प्रेगनेंसी में बोलते हैं कि बच्चे को डिलीवरी होनी ज़रूरी है? जो भी आपकी एलएमपी है, यानी कि आपका जो डेट है पीरियड का, उसमें 9 महीने 7 दिन ऐड करके हम आपको डेट बताते हैं। यानी कि अगर फर्स्ट मार्च आपका एलएमपी था, पहली बार आपका जो आपका पीरियड लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड था, तो उसमें 9 मंथ्स ऐड करिए तो बनता है फर्स्ट दिसंबर, 7 डेज और ऐड कर दीजिए, एट्थ ऑफ दिसंबर आपका ईडीडी रहेगा। एट्थ ऑफ दिसंबर से एक हफ्ता ऊपर नीचे अगर आपका अल्ट्रासाउंड बता रहा है डेट तो वो चलता है, इसका मतलब आपकी डेट सही है। अगर अल्ट्रासाउंड जो शुरू में होता है, 4 महीने के अंदर अंदर जो अल्ट्रासाउंड होता है, अगर उसमें डेट अलग आती है और वो एक हफ्ते से ज़्यादा की डिस्पैरिटी है, यानी कि आपकी डेट से 8 दिसंबर है बट सोनोग्राफी बता रही है पच्चीस नवंबर या सोनोग्राफी बता रही है 15 दिसंबर, तो यानी कि एक हफ्ते से ज़्यादा का फ़र्क है, राइट। एक हफ्ता 8 प्लस 7 इज 15, 15 दिसंबर के बजाय मान लो 20 दिसंबर बता दिया सोनोग्राफी ने, तो फिर हम सोनोग्राफी को सही मानेंगे, आपकी डेट को गलत मानेंगे। तो ये जो डेट होती है 40 हफ्ते की डेट होती है। 40 हफ्ते पे ज़्यादातर डिलीवरीज हो जाती हैं, एट द मोस्ट एक हफ्ता लेट, 40 हफ्ते से 41 हफ्ता हो सकता है। 41 वीक से ऊपर जनरली पेशेंट्स नहीं जाते हैं। अगर वो जा रहे हैं तो उसमें आंवल का काम करना धीरे धीरे कम हो जाता है। अभी कुछ दिन पहले लाइव सेशन में मेरे को किसी ने पूछा था कि मैडम मेरा 37-38 वीक्स पे 11.1 एएफआई था, यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स 11.1 था, तो क्या ये कम था? बिल्कुल भी नहीं। 37-38 वीक्स पे 11 टू 12 अगर आपका चल रहा है एएफआई तो बहुत अच्छा है, क्योंकि नॉर्मली टर्म पे आते आते 37-38 वीक्स पे एएफआई यानी कि आपका एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स 10 के नीचे चला जाता है, क्योंकि धीरे धीरे बच्चा बड़ा हो जाता है, पानी कम होने लगता है और आंवल भी कम काम करना शुरू कर देती है। ठीक है, तो बेसिकली अगर मदर के कॉजेज देखें तो ब्लड प्रेशर और डिहाइड्रेशन तो है ही, साथ ही अगर आपकी डेट निकल चुकी है 40-41 हफ्ते के ऊपर आप जा चुके हैं, तो ये भी कारण होता है पानी की कमी का। फिर आते हैं आंवल के कॉजेस। सबसे इंपॉर्टेंट एक्चुअली आंवल ही है। जैसे कि मैंने बताया आंवल ही पानी बनाती है। इसमें मेन कारण ये होता है कि प्लासेंटल इनसफिशिएंसी हो गई। ज़्यादातर सारे जितने भी कारण हैं सब घूम फिर के इसी पे आते हैं कि आंवल ठीक से काम नहीं कर रही है। जब हमको कोई कारण नहीं समझ में आता तो हम बोलते हैं आपकी आंवल सही काम नहीं कर रही है, और एक्चुअली रीज़न यही होता है। जब आप डॉक्टर से पूछेंगे मैडम ऐसा क्यों हो रहा है, तो डॉक्टर ये बोलेंगे मोस्ट लाइकली आपकी आंवल काम नहीं कर रही है, क्योंकि आंवल से ही पानी बनता है। तो प्लासेंटल इनसफिशिएंसी उसको भी होगी जिसको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, उसको भी होगी जिसकी की डेट्स ऊपर निकल गई हैं क्योंकि ऑब्वियसली आंवल ने काम करना कम कर दिया है, या फिर बच्चे में कोई प्रॉब्लम है। हर केस में आंवल इनसफिशिएंसी यानी कि प्लासेंटल इनसफिशिएंसी की वजह से पानी कम बनता है। दूसरा कारण या तो आंवल सही से नहीं बनी है। सही से ना बनने का मतलब एबनॉर्मल प्लासेंटा है। एबनॉर्मल प्लासेंटा की डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे क्योंकि ये आपके लिए मेडिकल लैंग्वेज बहुत ज़्यादा हो जाएगी, बट कभी-कभी आंवल में problems होती हैं। हमारी मेडिकल लैंग्वेज में सक्सेंचुरिएट प्लासेंटा और सरकमवैलेट प्लासेंटा, ये तरह तरह की एबनॉर्मलिटीज़ हैं प्लासेंटा की जो हो सकती हैं, जो बच्चे की growth में प्रॉब्लम करती है। और तीसरा कारण है कहीं ना कहीं लीकिंग हो गई। कुछ पेशेंट्स आते हैं जिनकी बहुत पहले लीकिंग हो जाती है, यानी कि पानी लीक हो जाता है। अब लीकिंग भी दो तरह की होती है, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं बच्चे के सिर के नीचे जो पानी का बैग होता है उसको बोलते हैं फोर वाटर्स, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट ये पानी की थैली होती है, क्योंकि ये वाली अगर लेयर फट गई तो ये समझ लो आपका बच्चा जो है एनवायरनमेंट के लिए एक्सपोज हो गया। ये जो लेयर है ये बेसिकली बच्चे को प्रोटेक्ट करती है बाहर के एनवायरनमेंट से। तो अगर ये नीचे वाला वाटर यानी कि फोर वाटर ब्रेक हो गया तो पेशेंट को एडमिट करना जरूरी होता है और ऐसे में इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं और ज़्यादातर 24 से 48 घंटे में पेशेंट अपने आप लेबर में चली जाती है। दूसरी लीकिंग होती है पीछे वाला पानी यानी कि हाइंड वाटर्स, जो बच्चे के सिर के पीछे बॉडी के आसपास है, वहां पर कहीं छोटा मोटा छेद हो गया किसी कारणवश, या तो इन्फेक्शन की वजह से या कोई कोई ऐसा ट्रॉमा हुआ छोटा सा कि छोटा सा छेद हो गया, वहां से लीकिंग स्टार्ट हो गई। तो ऐसे केस में पानी तो कम हो रहा है, हालांकि बच्चे को एक्सपोजर नहीं हुआ है, बच्चे के नीचे अभी भी मेम्ब्रेन है जो उसको प्रोटेक्ट कर रही है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि लीकिंग हो रही है तो आपको अपने डॉक्टर के पास जाना है। तो प्लासेंटा के कॉजेज यानी कि आंवल के कॉजेज क्या क्या हुए, या तो लीकिंग हो गई, या तो हाइंड लीक है, या आगे वाला फोर लीक है, या फिर प्लासेंटल इंसफिशिएंसी हो गई, या फिर प्लासेंटा के डेवलपमेंट में प्रॉब्लम है। तीसरा इंपॉर्टेंट कॉज है बच्चे के कॉजेस। बच्चे में क्या प्रॉब्लम होगी जिस वजह से growth नहीं हो रही, पानी नहीं बन रहा। जैसे कि मैंने बताया बच्चे का भी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन होता है फ्लूइड बनाने में। अगर बच्चे की यूरिन में प्रॉब्लम है, आप ध्यान दीजिएगा कभी-कभी सोनोग्राफी में लिखा हुआ आता है कि बच्चे की किडनीज में प्रॉब्लम है, या फिर बच्चे को रीनल हाइपोप्लेसिया हो गया है, यानी कि एक किडनी खराब हो गई है, या फिर एक किडनी बहुत छोटी रह गई है दूसरी बड़ी है, या फिर कई बार आता है पोस्टीरियर यूरेथ्रल वॉल्व के सिम्टम्स है। ये क्या होता है, PUV, posterior urethral valve, यानी कि मेल बच्चों में जो यूरेथ्रा होता है जहाँ पर यूरिन आना चाहिए, वहाँ पर एक ब्लॉकेज आ गई है। ज़्यादातर मेल बच्चों में होता है, जो लड़के हैं बच्चे, उनमें ये problems होती हैं। तो अगर रीनल प्रॉब्लम है यानी कि यूरिन ठीक से नहीं बन रही है, या फिर ऑब्स्ट्रक्शन है, उसका ब्लैडर फुल दिख रहा है और बच्चा यूरिन पास ही नहीं कर रहा है, ऐसे केसेस में फ्लूइड ऑब्वियसली कम हो जाएगा, क्योंकि मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन जो है प्लासेंटा के बाद बच्चे का यूरिन होता है। तो बच्चे की किडनी problems, बच्चे के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो गया या फिर बच्चे के अंदर कोई एबनॉर्मेलिटी है ना। ज़्यादातर जो क्रोमोसोमली एबनॉर्मल बच्चे होते हैं वो वीक पैदा होते हैं। अब क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ आपको पता है, Down syndrome, Patau syndrome, Edward syndrome, जो बहुत ही गंदी वाली एबनॉर्मेलिटीज़ होती है उसमें तो ज़्यादातर बच्चों की या तो पेट में डेथ हो जाती है या फिर ये बहुत पहले पकड़ में आ जाता है। एंटी स्कैन कर लेते हैं, एनॉमली स्कैन कर लेते हैं, डबल मार्कर, क्वाड्रुपल मार्कर, इन सबसे हमको पता चल जाता है। बट कभी कभी कुछ चीज़ें मिस हो जाती हैं, स्पेशली उन लोगों में जो टाइमली चेक नहीं कराते और सिक्स सेवन मंथ में ही पहली बार सोनोग्राफी कराते हैं या डॉक्टर के पास आते हैं। ऐसे केसेस में बड़ा मुश्किल होता है कहना कि क्या प्रॉब्लम है। दिखता है कि कुछ प्रॉब्लम है, बच्चे की शायद किडनी में कहीं प्रॉब्लम है, बच्चे की growth में प्रॉब्लम है, बच्चे का सिर छोटा दिख रहा है, बच्चे की आंख छोटी दिख रही है, बट एग्जैक्टली सेवेंथ एट मंथ में कहना मुश्किल होता है क्या प्रॉब्लम है। तो ज़्यादातर ऐसे बच्चों में कोई ना कोई क्रोमोसोमल डिफेक्ट दिखता है। ये तो हो गए मोटे मोटे कॉजेस मदर के, बच्चे के और आंवल के कि पानी क्यों कम बन रहा है, और पानी की वजह से डेफिनेटली बच्चे की growth में प्रॉब्लम आती है, क्योंकि ज़्यादातर ये बच्चा पानी से ही न्यूट्रिशन लेता है, वहीं पर खेलता है, वहीं पर कूदता है, स्विमिंग करता है, अपना आ, गोल गोल घूमता है। बच्चे की जो लंग्स है उसका डेवलपमेंट भी इस फ्लूइड की वजह से होता है। बहुत से बच्चे आपने देखा होगा जिनके जो जिन माओं के पेट में कमी बहुत पहले से हो जाती है, पाँचवें छठे महीने में अगर पानी कम हो जाता है तो इन बच्चों की लंग्स भी डेवलप नहीं करती है, उसको लंग्स यानी कि पल्मोनरी हाइपोप्लेसिया बोलते हैं। ऐसे बच्चों का सर्वाइव करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अंदर पानी था ही नहीं तो बच्चा बिल्कुल सिकुड़ गया, लंग्स नहीं फैली, साथ ही में उसके हाथ पैर भी ऐसे सिकुड़ गए, टेढ़े मेढ़े हो गए, क्योंकि यूट्रस की दीवार के पास वो दब गया, पानी था ही नहीं। तो ये तीन मेजर कॉजेज हमने डिस्कस करे। चौथा एक और होता है, एक दवाई होती है जो ब्लड प्रेशर कम करने के लिए देते हैं पेशेंट्स को, उसको हम प्रेगनेंसी में कभी नहीं देते, वो है एस इनिबिटर। एस इनिबिटर एक ऐसी दवाई है जो बहुत सारे फिजिशियंस ब्लड प्रेशर कम करने के लिए देते हैं, बट प्रेगनेंसी में ये अलाउड नहीं होती क्योंकि ये पानी कम कर देती है और बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। अब आते हैं एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स कितना होना चाहिए। आप लोगों को बहुत कंफ्यूजन होगा, इनफैक्ट सारी किताबें अलग अलग बोलती है। मैं आपको एक मोटे मोटे तौर पे बता दूं तो नॉर्मल जो एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स है एएफआई, जो सोनोलॉजिस्ट आपके मेजर करते हैं, वो बेसिकली आपके पेट के चार कोनों में, समझ लो आपके पेट को एक डब्बा मान लो, एक स्क्वायर डब्बा, तो इस कोने से इस कोने से इस कोने से और इस कोने से, चारों कोने से एक छोटी पॉकेट निकालते हैं पानी की, जिसमें ना आंवल का कोई पीस है, ना कॉर्ड है, ना बच्चे का कोई पार्ट है, और उसको मेजर करते हैं सेंटीमीटर में और इन चारों को ऐड करते हैं। तो आठ से लेकर सोलह तक नॉर्मल है, आठ से अगर कम है तो ये ओलिगोहाइड्रोमनियोस है, यानी कि पानी बहुत कम हो गया है। अगर ये बारह के आसपास है तो फिफ्टी परसेंट बच्चे बारह के आसपास ही उनका एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स रहता है। और अगर ये सोलह है तो मतलब ये हायर साइड में जा रहा है, यानी कि अभी पॉलीहाइड्रोमनियस नहीं हुआ है, बट आठ से सोलह को नॉर्मल मानते हैं। इसके अलग अलग सेंटाइल्स हैं, fifth centile, fiftieth centile, ninety fifth centile, इसलिए आठ से सोलह मोटी मोटी तौर पर बिल्कुल नॉर्मल है। तो जैसे कि उस पेशेंट ने पूछा था, ग्यारह बिल्कुल नॉर्मल है, कहीं भी कमी कुछ नहीं है। आठ से कम बहुत कम है और सोलह से ज़्यादा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये तो हो गया ए एफ आई। एक और चीज़ जो आप लोग सोनोग्राफी में पढ़ेंगे, आज मैं आपको बता दूं, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, S P V, single pocket volume, यानी कि अगर पूरे यूट्रस को हम नहीं मेजर कर पा रहे, हमने पूरा स्क्वायर देखा, हमको अलग अलग कोनों में अलग अलग पॉकेट्स नहीं मिल रही हैं, तो डॉक्टर क्या करते हैं, जो आपके सोनोलॉजिस्ट हैं वो एक सिंगल पॉकेट मेजर करते हैं। एक सिंगल पॉकेट भी अगर उसकी वैल्यू दो से ज़्यादा है तो दैट इज़ गुड, यानी कि पूरा एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स डॉक्टर नहीं मेजर कर पा रहे हैं क्योंकि पता नहीं चल रहा कहाँ से मेजर करने। कई बार बच्चे के हाथ पैर इतने फैले हुए होते हैं कि हमको वो पॉकेट्स नहीं मिलती। तो अगर सिंगल पॉकेट भी दो से आठ के बीच में है सेंटीमीटर तो दैट इज़ नॉर्मल, ठीक है। तो इस तरह से आप रीड कर सकते हैं अपनी सोनोग्राफी की रिपोर्ट कि आपकी रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल है, एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स इतना है और एसपीवी इतना है। अब बेसिकली पानी की कमी से क्या होगा, तो एक तो आपका पेट कम दिखेगा, बच्चे आ, की ग्रोथ कम होगी, बच्चे के मूवमेंट्स आपको कम फील होंगे, क्योंकि पानी नहीं होता है तो बच्चा भी फंस जाता है, जैसे मैंने बताया था, और बच्चा सीधा ना आके उल्टा पुल्टा कई बार यूट्रस में नीचे आता है। अब इसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्या होती है, डेफिनेटली ग्रोथ प्रॉब्लम है, बच्चे की लंग्स में प्रॉब्लम है। मैंने बताया अगर टाइम से पहले लीकिंग हो गई या पानी कम हो गया तो बच्चे के लंग्स डेवलप नहीं होंगे, उसके हाथ पैर टेढ़े मेढ़े होंगे। कॉडा इक्वाइना वायरस बड़ा ही कॉमन है, मेरे हस्बैंड ऑर्थोपेडिक सर्जन है, उनके पास अक्सर ऐसे बच्चे आते हैं जिनके पैर टेढ़े होते हैं, जिसको प्लास्टर से ठीक करना पड़ता है। या फिर ऐसी प्रेगनेंसीज ज़्यादातर या तो एबॉर्ट हो जाती हैं अगर बहुत पहले पानी की कमी हो गई, या टाइम से पहले लेबर पेन्स स्टार्ट हो सकते हैं। सिमिलरली इस तरह के बच्चों में मिकोनियम स्टेनिंग बड़ा कॉमन है। मैंने आपको बताया कि बच्चा पेट में पॉटी नहीं करता है, बट अगर अंदर कोई स्ट्रेस हो गया जिस वजह से बच्चे को रिफ्लेक्स मिला तो पॉटी कर देगा, मिकोनियम स्टेनिंग हो जाएगी, और ऐसे बच्चों में या तो चांसेस होते हैं डेथ होने के, या फिर हमको बहुत जल्दी ऑपरेशन करके इन बच्चों को निकालना पड़ता है। सो बेसिकली पानी की कमी की वजह से बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं जिनको अगर टाइमली इंटरफेयर ना करें तो बच्चे की जान को खतरा रहता है। और इसको ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, पानी की कमी के लिए हमको बहुत तरह तरह के प्रोटीन पाउडर्स देते हैं, आर्जिनाइन सैशेस देते हैं, हम आपको फ्लूइड ज़्यादा पीने को बोलते हैं। साथ ही पहले कुछ तरीके निकले थे कि यूट्रस के अंदर ड्रिप से पानी डाला जाए, बट वो तब करते हैं जब हमको लगता है कि बच्चे का कॉर्ड कंप्रेशन हो रहा है, बच्चे की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पा रही, या फिर हम उसको हॉस्पिटल में पेशेंट को कुछ दिनों तक एडमिट करके कुछ टाइम निकालते हैं कि थोड़ा सा बच्चे की लंग मैच्योरिटी हो जाए, तब तक हम थोड़ा पानी अंदर इन्फ्यूज़ कर दें। बट ये बहुत ही रिमोट तरीके हैं, इतना करने की जरूरत नहीं पड़ती है। नॉर्मली अगर टाइमली हम इंटरफेयर कर दें तो ट्वेंटी एट थर्टी वीक्स के आसपास हम डिलीवरी करा के बच्चे को बचा सकते हैं। तो ये हो गया आज का वीडियो कि पानी की कमी क्यों होती है, किस वजह से होती है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, पेशेंट को कैसे पता चलेगा, डॉक्टर को कैसे पता चलेगा, क्या कॉम्प्लिकेशंस होती हैं और क्या ट्रीटमेंट होता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।